हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे bhutta cutlet. तो यहाँ पे देखिए मैंने भुट्टे के फ्रेश भुट्टे के दाने लेके इस तरह से छोटे छोटे कट कर लिए। उसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया और आधा चम्मच हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। यहाँ पे देखिए मैंने दो आलू उबाल के अच्छे से मैश कर लिए, दो ब्रेड के क्रम्स बना लिए हैं, बारीक कटा हुआ धनिया डाल दिया और दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दिया। इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए एक चम्मच में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इन्हें अच्छे से मिक्स कर तो ये देखिए यहाँ पे हमारा डो अच्छे से मिक्स होकर तैयार है। अब मैं यहाँ से थोड़ा थोड़ा ले लूँगी और इसे हम भुट्टे की शेप देंगे इस तरह से तरह से। तो ये देखिए इस पे अब हम ऐसे रोल कर देंगे, इस पे अच्छे से भुट्टे की परत चढ़ जाएगी इसके ऊपर। देखिए यहाँ पे इस तरह से सेप दिए, पेंसिल से या उंगली से आप यहाँ से प्रेस कर देंगे तो ये बिल्कुल छोटा सा एक कॉर्न लगेगा। तरह से हम सब बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने सभी bhutta cutlet को इस तरह से बना लिया है। देखिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गर्म कर लिया, अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे गर्मा गर्म bhutta cutlet बनके बिल्कुल तैयार है, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। आप भी जरूर से ट्राई करें, सबको बहुत पसंद आएंगे। मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।